हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। बच्चों, आज के इस वीडियो में हम क्लास टेंथ साइंस के प्री बोर्ड के क्वेश्चंस को देखने जा रहे हैं। ये सब सभी क्वेश्चंस आपकी प्री बोर्ड एग्जामिनेशंस में हंड्रेड परसेंट गारंटीड है कि ज़रूर रहेगा। तो इन सभी क्वेश्चंस के ना अच्छे से आप लोग तैयारी ज़रूर कर लेना। सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे केमिस्ट्री के क्वेश्चन से। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक चीज़ आपको और मैं बता दूं कि यहाँ पे जितने भी क्वेश्चंस हैं ये सब सभी क्वेश्चंस लॉन्ग और शॉर्ट में है। एमसीक्यू में या फिर ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चंस यहाँ पे हमने नहीं लिया हुआ है। एमसीक्यू या ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो वन वन मार्क्स वाले क्वेश्चंस हैं इसकी वीडियो हम आगे बनाएंगे, तब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रख लेना। ओके, और अगर आपको सोशल साइंस की इसी तरह के पेपर देखने होंगे तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन पे दिया हुआ, जाके देख लेना, उसकी वीडियो हमने ऑलरेडी बना रखी है। तो पहला क्वेश्चन दिया गया है, यहाँ पे एक रिएक्शन दिया गया है और इस रिएक्शन में आपको यहाँ पे एक्स, वाई और जेड दिखाई दे रहा होगा। तो सिंपली आपको क्या करना है कि इस रिएक्शन को बैलेंस करना है। अब बैलेंस करने के लिए आप लोगों ने ज़रूर क्या चैप्टर वन में सीखा हुआ होगा, अगर नहीं सीखा हुआ होगा तो एक बार ज़रूर सीख लेना, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है। एक क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में यहाँ से ज़रूर रहेगा ही रहेगा। तो इसको बैलेंस्ड कर लेना। बैलेंस्ड करने के बाद x के जगह पे जो भी नंबर आया, जैसे x के जगह पे टू आया तो x का वैल्यू टू हो जाएगा। इसी तरह y के जगह पे जो वैल्यू आएगा वो y का वैल्यू होगा और z के जगह पे जो वैल्यू आएगा वो z का वैल्यू होगा। ठीक है, बहुत आसान सा क्वेश्चन है इसको बनाना। अगर किसी से नहीं बनेगा कमेंट करना, मैं किसी दूसरे वीडियो में आपको इसका आंसर्स अच्छे से समझा दूंगा। ठीक है, मैं यहाँ पे आंसर्स नहीं बता रहा हूँ, आप लोग ट्राई करना, नहीं होगा तो मैं ज़रूर बताऊँगा। दूसरा क्वेश्चन दिया गया है, यहाँ पे देखो एक फ्लो चार्ट करके दिखाया गया है जिसमें X और क्लोरीन का रिएक्शन से यहाँ पे हमें एक Y मिल रहा है। फिर इसमें से H two S O four का रिएक्शन हुआ तो Z, chlorine और वाटर मिला। तो यहाँ पे क्वेश्चन में X, Y, Z क्या क्या होगा वो आइडेंटिफाई करना है। Then यहाँ पे दिया गया है कि X और क्लोरीन का जो भी केमिकल इक्वेशंस होगा उसको भी लिखना है। और ये भी दिया गया है कि वाइट पाउडर वाई का और H two S O four का जो रिएक्शन होगा वो भी करके दिखाना है। तो ओवरऑल इसमें आपको पहले ये आइडेंटिफाई करना है, फिर इसका केमिकल इक्वेशन लिखना है। ठीक है, यही क्वेश्चन है। अगर ये भी नहीं बनेगा कमेंट करना, मैं दूसरी वीडियो में आपको जरूर समझा दूंगा। अगला क्वेश्चन नंबर थ्री है, a solution of a substance X is used for white washing. एक सॉल्यूशन मतलब कोई सब्सटेंस एक्स है उसका यूज़ किया जाता है वाइट वॉशिंग के लिए। अब आपको पता होगा कि वाइट वॉशिंग के लिए हम कौन से सब्सटेंस का यूज़ करते हैं, चूना करते हैं ऑब्वियसली। तो क्वेश्चन वही पूछा गया है कि नेम the substance x, तो सब्सटेंस एक्स क्या है और उसका फॉर्मूला क्या होता है। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। और बी नंबर में क्वेश्चन में यहाँ पे दिया गया है कि write the reaction of the substance X named in above with water. तो यहाँ पे जो एक्स सब्सटेंस आया तो उसका वाटर के साथ जो भी रिएक्शन होगा वो आपको करके दिखा देना है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर है कि on heating blue coloured powder of copper two nitrate, copper two nitrate को अगर हम बॉइलिंग ट्यूब में मतलब टेस्ट ट्यूब में जो है अगर हम हीट करते हैं तो इससे हमें कॉपर ऑक्साइड, कार्ब, ऑक्सीजन गैस और ब्राउन गैस जो है वो फॉर्म होता है, यानी हमें मिलता है। तो इसका जो बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन है वो करके दिखाना है। इसके बाद है आइडेंटिफाई करना है उस ब्राउन गैस को जो भी निकला, जो भी इवॉल्व हुआ, कौन सा ब्राउन गैस इवॉल्व हुआ वो हमें लिखना है, और किस टाइप का ये रिएक्शन है ये भी लिखना है। आपने चार टाइप के केमिकल रिएक्शंस पढ़े होंगे, combination reaction, displacement reaction, double displacement reaction, decomposition reaction. तो इनमें से किस टाइप का रिएक्शन है आपको सी नंबर में वही लिखना है। अगला क्वेश्चन नंबर फाइव है, name the acid present in ant sting and give its chemical formula. Ant की स्टिंग में अगर चींटी काटती है उसमें कौन सा एसिड प्रेजेंट रहता है और उसका केमिकल फॉर्मूला क्या है, बस इतना ही सा आपको लिखना है। तो इसका आंसर क्या होगा, मिथेनोइक एसिड या फॉर्मिक एसिड। अब उसका जो केमिकल फॉर्मूला होगा लिख देना मिथेनोइक एसिड का। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स है, एक compound X which is prepared from, from gypsum, या फॉर्म हो गया, फ्रॉम होगा, ठीक है। एक कंपाउंड एक्स है जो कि जिप्सम से फॉर्म हो रहा है, has the property of hardening when mixed with proper quantity of water. तो आइडेंटिफाई करना है एक्स और उसका जो केमिकल फॉर्मूला होगा वो आपको लिखना है। मतलब सिंपल सा एक उसमें क्वेश्चन है कि एक्स जो कंपाउंड है अगर वो जिप्सम से फॉर्म हो रहा है तो वो जो एक्स कंपाउंड है वो कौन सा कंपाउंड होगा, उसका केमिकल फॉर्मूला क्या होगा, ये आपको यहाँ पे लिखने के लिए बोला गया है। एसिड बेसिस एंड साल्ट का ये क्वेश्चन है, आसान है, आप जिप्सम वाला फॉर्म देख लेना, जिप्सम से कौन सा कंपाउंड एक्स हमें मिलता है, ईजी है, बहुत ही ईजिली है, इसका आंसर आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन है, एक compound X of sodium is used as an antacid and it decomposes on strong heating. एक कंपाउंड एक्स है सोडियम का, तो उसका यूज़ किया जाता है एंटासिड में, तो आपको पता करना है कि कौन सा सोडियम कंपाउंड एक्स का एंटासिड में यूज़ करना है, और ये भी दिया गया है कि वो डिकम्पोज होता है उसको अगर स्ट्रॉन्ग हीटिंग करे तो, ठीक है। तो वो कंपाउंड एक्स क्या है, उसका केमिकल फॉर्मूला क्या होगा ये लिखना है, उसका बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन करके दिखाना है। नेक्स्ट आगे अब क्वेश्चन नंबर एट दिया गया है, write the steps involve in the extraction of pure metal in the middle of the reactivity series from the carbonate ores. देखो रिएक्टिविटी सीरीज का जो मिडिल में आता है उसका एक्सट्रैक्शन किस तरह से होता है कार्बोनेट ओर से, तो वो आपको लिखना है पहले। फिर बी नंबर में दिया गया है कि how is copper extracted from its sulphide ore, sulphide ore से कॉपर को किस तरह से एक्सट्रैक्ट किया जाता है, इसका भी आंसर आपको लिखना है।
क्वेश्चन नंबर 9 है, explain the formation of scum when hard water is treated with soap. Hard water अगर, अ, सोप के साथ मिलता है तो इससे स्कम का फॉर्मेशन होता है, इसको एक्सप्लेन करना है कैसे। सेकेंड क्वेश्चन इसका आगे दिया गया है कि what is hydrogenation, hydrogenation से आप क्या समझते हैं and what its industrial application, इसके इंडस्ट्रियल एप्लीकेशंस क्या क्या हैं। क्वेश्चन नंबर 11 है कि draw the electron dot structure of, A number में दिया गया है इथेनोइक एसिड, इसमें इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर करके दिखाना है, पहले इथेनोइक एसिड का और इसके बाद एच टू एस का। ठीक है, ये सब भी इजी इजी क्वेश्चन है, आपको इजीली इसका आंसर मिल जाएगा। क्वेश्चन नंबर 12 है what is saponification, saponification से आप क्या समझते हो, पहले ये लिखना है। फिर इसी में क्वेश्चन ये भी है कि why detergents are better cleansing cleansing agents than soap. जो डिटर्जेंट्स होता है वो सोप के कंपैरिजन में ज़्यादा अच्छा से क्लीन करता है, इसको एक्सप्लेन करता है क्यों। ठीक है, ये भी इजी क्वेश्चन है, कार्बोनेट्स कंपाउंड्स का क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। तो ये केमिस्ट्री के क्वेश्चन थे, ये क्वेश्चन आपकी परीक्षा में पक्का है कि आएगा आएगा, इसकी तैयारी अच्छे से ज़रूर कर लेना। अब चलिए आगे हम फिजिक्स के सभी क्वेश्चंस को देखते हैं। तो पहला क्वेश्चन दिया गया है, a concave mirror produces 3 times magnified real image of an object placed at 10 centimetre in front of it. तो where is the image located, image किस जगह पर बनेगा। देखो ये जो क्वेश्चन है ये आपके एनसीईआरटी किताब में light reflection and refraction chapter से दिया गया है, तो एनसीईआरटी किताब चेक कर लेना, वहाँ पे आपको इसका जो क्वेश्चन है मिल जाएगा, आंसर भी आप देख लेना। अगर नहीं बना पाओगे कमेंट करना, मैं दूसरे वीडियो में आपको आंसर समझा दूंगा। अगला क्वेश्चन है कि एक कॉन्केव लेंस है जिसका फोकल लेंथ दिया गया है 15 centimetre, forms an image 10 centimetre from the lens, तो how far is the object placed, कितने दूरी पर ऑब्जेक्ट को रखा गया है लेंस से, और आपको इसका रे डायग्राम भी ड्रॉ करना है। ठीक है, अगला क्वेश्चन नंबर 3 है कि एक रूबी है जिसका, अ, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो दे दिया गया है 1.7, तो इसमें रूबी में जो स्पीड ऑफ लाइट है वो आपको फाइंड करनी है, और speed of light in vacuum आपको पता होगा ये होता है थ्री इंटू टेन का पावर एट मीटर पर सेकेंड, ये गिवन भी दिया गया है। ओके, ट्राई करना, नहीं होगा कमेंट करोगे मैं बताऊंगा आगे की वीडियोज़ में, आप कोशिश करना पहले। अगला जो क्वेश्चन है इसमें रे डायग्राम्स ड्रॉ करने के लिए बोला गया है। ए में आपको ड्रॉ करने के लिए बोला गया है मायोपिक आई का, और बी में ड्रॉ करने के लिए बोला गया है हाइपरमेट्रोपिक आई का। अगला नेक्स्ट जो क्वेश्चन नंबर 5 है दिया गया है what is atmospheric refraction. Atmospheric refraction क्या होता है पहले तो ये लिखना है, साथ ही दो नेचुरल फेनोमेना भी आपको लिखना है जो कि एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन पे बेस्ड होता है।
अगला क्वेश्चन नंबर सिक्स है, स्कैटरिंग ऑफ लाइट क्या होता है और जो ब्लू कलर हम लोग देखते हैं स्काई में तो वो क्यों होता है, एक्सप्लेन करना है इसको। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन है, what is heating effect of electric current, जिसको हम जूल्स हीटिंग इफेक्ट ऑफ हम लोग ऐसे कर जूल जूल्स लॉ भी हम लोग इसको कहते हैं, ठीक है। तो जूल्स लॉ भी आपके एग्जामिनेशन में रह सकता है या फिर ऐसे भी रह सकता है कि what is heating heating effect of electric current, और इसका जो भी एक्सप्रेशन होगा वो भी आप लोग को निकाल के दिखाना है। अगला जो क्वेश्चन है वो इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर का एक न्यूमेरिकल है, ये एनसीईआरटी का है, ठीक है। एनसीईआरटी किताब में देख लेना, आपको ये क्वेश्चन जरूर मिल जाएगा। An electric heater of resistance, इसका रेसिस्टेंस दे गया दे दिया गया है एक इलेक्ट्रिक हीटर का एट ओम, ड्रॉज फिफ्टीन एम्पियर ये दे दिया गया है current from the service mains for two hours, time दिया गया है, तो कैलकुलेट करना है rate at which heat is developed in the heater, ठीक है। ट्राई करना, एनसीईआरटी किताब में आपको ये क्वेश्चन भी मिल जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है, what is the function of galvanometer in a circuit. Circuit में गैल्वेनोमीटर का क्या कार्य है, क्या काम करता है। क्वेश्चन नंबर टेन है, draw the pattern of magnetic field lines of. पहले आपको करंट कैरिंग सोलिनॉइड का जो पैटर्न होगा मैग्नेटिक फील्ड लाइंस का, तो वो ड्रॉ करना है और फिर बार मैग्नेट का भी करना है। तो ये फिजिक्स के क्वेश्चंस हो गए। अब चलिए आगे हम बायोलॉजी के क्वेश्चंस को देखते हैं। तो पहला क्वेश्चन दिया गया है, what is the purpose of making urine in the human body. Human body में यूरिन जो बनता है उसका क्या पर्पस है। इसी में क्वेश्चन ये भी है कि name the organs that stores and releases the urine. आपको उस ऑर्गन्स का नाम लिखना है जो यूरिन को स्टोर करता है और रिलीज करता है। सेकेंड जो क्वेश्चन है, यहाँ पर एक फूड चेन दिखाया गया है और इस फूड चेन से रिलेटेड देखो यहाँ पर दो क्वेश्चन दिए गए हैं। Our environment का क्वेश्चन है, देख लेना, ट्राई करना, नहीं बनेगा कमेंट करना, मैं किसी दूसरे वीडियो में आपको इसका आंसर समझा दूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री है, describe the structure and functions of nephron. Nephron को उसके स्ट्रक्चर, नेफ्रॉन का जो स्ट्रक्चर है उसको ड्रॉ करना है, उसके फंक्शंस को दिखाना है और उसको डिस्क्राइब भी आपको करना है। क्वेश्चन नंबर फोर है, describe double circulation in human beings and why is it necessary. Double circulation human being में जो होता है, ठीक है, इसको डिस्क्राइब करना है और ये क्यों ज़रूरी है ये भी आपको लिखना है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, what are the different methods of contraception. Contraception का क्या क्या डिफरेंट मेथड्स है, यानी प्रेगनेंसी का, ठीक है, क्या क्या मेथड्स होता है वो आपको लिखना है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, draw a level diagram of the longitudinal section of a flower.
लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन ऑफ फ्लावर का जो डायग्राम है वो आपको ड्रॉ करने के लिए यहाँ पर बोला गया है। क्वेश्चन नंबर सेवन है, how do Mendel's experiment shows that traits are inherited independently. जो मेंडल्स का एक्सपेरिमेंट है वो कैसे दिखाता है कि जो ट्रेट्स है वो इनहेरिटेड इंडिपेंडेंटली होता है, ये आपको यहाँ पे लिखना है। क्वेश्चन नंबर एट है, how is the sex of the child determined in human beings. Human beings में जो सेक्स होता है, सेक्स के बाद जो चाइल्ड होता है वो किस तरह से होता है, कब बॉय बेबी होता है, कब गर्ल बेबी होता है, तो वही आपको यहाँ पे लिखना है, डिस्क्राइब करना है कैसे होता है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, which hormone is secreted in females during delivery and state its function. Delivery के दौरान कौन सा जो हार्मोन है वो फीमेल में सीक्रेट करता है और इसके क्या फंक्शंस है वो आपको लिखना है। अगला क्वेश्चन नंबर टेन है कि जो न्यूरॉन का स्ट्रक्चर है वो आपको बनाना है, ड्रॉ करना है और उसके फंक्शंस को भी एक्सप्लेन करना है। एंड लास्ट क्वेश्चन है कि बायोडिग्रेडेबल और नॉन बायोडिग्रेडेबल सबस्टांसेस से आप क्या समझते हैं, इसको एग्जांपल देकर आपको लिखना है। ठीक है, तो ये तीनों जो भी हमारे सब्जेक्ट्स हैं, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और फिजिक्स, उसका मैंने आपको क्वेश्चन दे दिया है। यही क्वेश्चन आपके प्री बोर्ड की परीक्षा में आएगा, इसकी तैयारी ज़रूर कर लेना। और अगले वीडियो में आप लोग को अदर सब्जेक्ट की भी इसी तरह से आपको तैयारी करवाऊंगा। तब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you, bye bye.